Hello friends, welcome to royal study. दोस्तों आज के स्टूडियो में हम MADHYA PRADESH पुलिस और जेल प्रहरी के लिए स्पेशल वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें हम MP GK के टॉप 50 प्लस क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। और ये टॉप लेवल के क्वेश्चन आपके लिए होने वाले हैं, क्योंकि ये कई बार आपके एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाने के पूरे चांसेस हैं। इसलिए हम सिलेक्टेड क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए, पूरे एडवांस लेवल के क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो इस वीडियो को आप पूरा अंत तक जरूर से देखिएगा। साथ में अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी आप दबा दीजिए ताकि जो भी नया वीडियो है उसको नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। और अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप और चैनल दोनों को ज्वाइन नहीं किया तो उनको भी ज्वाइन कर लीजिएगा, उनके लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाकी हम एमपी जिले की, एमपी के जो जिले हैं डिस्ट्रिक्ट ऑफ एमपी, उनको सभी को लगभग लगभग कवर कर चुके हैं, तो उनको जो वीडियो है नीचे आपको मिल जाएंगी पूरी प्लेलिस्ट, वहां से जाकर उनको भी आप देख सकते हैं। अब चलिए हम बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए फर्स्ट जो क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर सो रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा, MADHYA PRADESH सरकार की झुग्गी बस्ती सुधार की अयोध्या योजना प्रदेश के किस स्थान से जो है इसको प्रारंभ किया गया था। अब देखिए यहाँ पर झुग्गी बस्ती जो सुधार योजना है, अयोध्या योजना इसका नाम था, ये किस स्थान से शुरू की गई थी? तो ये पंपापुर से स्टार्ट की गई थी। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब आपका रहेगा पंपापुर। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में मोस्ट आईएमपी है, हो सकता है ये आपका करंट का क्वेश्चन भी जो कि निकल कर आ रहा है। तो ये क्वेश्चन आगे भी आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, इसलिए इसको भी आप जो कि क्लियर कर लीजिएगा पहले। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, MADHYA PRADESH में होलकर राज्य की स्थापना कब की गई थी? देखिए होलकर जो राज्य की स्थापना की गई थी MADHYA PRADESH में, ये की गई थी, आपका इसका सही जवाब रहेगा सत्रह सौ उनचालीस यानी 1739 इसका सही जवाब आपका हो जाता है। यहाँ पर जो है होलकर राज्य की स्थापना की थी, तो ये आपको I hope पहले से भी क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पंचमढ़ी स्थित पनोरमा गिरी का नाम निम्नलिखित किस पूर्व राष्ट्रपति के नाम पर रखा गया था? तो देखिए पनोरमा जो गिरी है इसका जो नाम रखा गया था वो किसके नाम पर रखा गया था? तो इसका जो नाम रखा गया था ज्ञानी जैल सिंह के नाम पर रखा गया था, जो कि भारत के पूर्व राष्ट्रपति भी रह चुके हैं। इनका नाम आपको याद रखना है ज्ञानी जैल सिंह। क्लियर चीजें याद रखिएगा, क्वेश्चन मोस्ट आईएमपी है। अब अगला क्वेश्चन आ रहा है, MADHYA PRADESH की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है, ये आपको क्लिक करना है। अब इसका जो नाम है वो है आपकी धूपगढ़ की चोटी। देखिए धूपगढ़ की चोटी कहाँ पर है, ये आपकी ये आपकी आती है होशंगाबाद जिले में आती है, होशंगाबाद याद रखिएगा। अब इसकी जो ऊंचाई है वो कितनी है, तो 1350 मीटर इसकी ऊंचाई है। तो ये भी आपको याद रखना है, कई बार ये आपका क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। MADHYA PRADESH की सबसे ऊंची चोटी है, ये आप क्लियर करिएगा। बाकी अगर हम बात करें मालवा की सबसे ऊंची चोटी की, तो ये आपकी हो जाएगी सिगार, बिल्कुल सिगार इसका सही जवाब आपका रहेगा। मालवा की सबसे ऊंची चोटी जो है सिगार है। क्लियर चीजें, बिल्कुल आगे बढ़िए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, माता टीला बांध किस नदी पर निर्मित है? और माता टीला जो बांध है ये आपका बेतवा नदी पर स्थित है। बेतवा नदी कहाँ से निकलती है? ये आपकी कुमरा गांव रायसेन से निकलती है। कुमरा गांव है रायसेन के अंतर्गत ही आता है आपका, यहाँ से जो है ये बेतवा नदी निकलती है। बाकी अगर हम बात करें वेनगंगा नदी की, तो ये आपके सिवनी से निकलती है। पारसवाड़ा जो पठार है सिवनी, यहाँ से इसका उद्गम होता है और इसके किनारे जो बसा हुआ मुख्य शहर है वो है आपका बालाघाट।
तो ये आप याद रखिएगा। बाकी बेतवा नदी के बारे में आयुब को आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते प्रदेश के पवारखेड़ा स्थान से कौन सा खनिज प्राप्त होता है? देखिए पवारखेड़ा जिससे जो है क्या प्राप्त होता है, इससे कोयला जो है ये यहाँ से मिलता है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा, कई बार पूछा जाता है। और अगर आपसे एक और चीज़ पूछी जाए तो यहाँ पर कोयले की जब सबसे जो उत्पादन ज़्यादा होता है MADHYA PRADESH में, वो कहाँ पर होता है? तो वो होता है आपका सोहागपुर में। क्लियर? सोहागपुर में यहाँ पर आपका सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन आ रहा है, कानड़ा जो नृत्य है मुख्यतः कौन करते हैं? अब ये कानड़ा जो नृत्य करते हैं ये धोबी लोग करते हैं, जो भी धोबी लोग होते हैं ये इस नृत्य को करते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका सही जवाब आपका रहेगा। आगे बढ़ते हैं, MADHYA PRADESH में चीनी मिट्टी बर्तन उद्योग कहाँ स्थित है? अब ये चीनी के जो मिट्टी के बर्तन बनाए जाते हैं, इसका जो उद्योग स्थित है वो आपका स्थित है ग्वालियर में। तो ग्वालियर इसका सही जवाब आप करेगा। देखिए ग्वालियर जो है इसको यहाँ पर एक किला है, ग्वालियर का किला। अब ग्वालियर का जो किला है इसको किलों का रत्न बोला जाता है, जिब्राल्टर ऑफ एमपी इसको बोला जाता है, इंडिया आप बोल सकते हैं, इसको बोला जाता है। बाकी यहाँ पर बैजू बावरा का जो आपका समाधि है वो तो आपकी चंदेरी के अंतर्गत आती है, बट तानसेन की जो समाधि है वो यहीं पर है। इसके अलावा यहाँ पर जो है इनके गुरु थे, कौन थे? तानसेन के जो गुरु थे उनका नाम आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। अभी हमारे इससे पहले जो वीडियो आई थी उसमें हमने आपको पूरा डिटेल के साथ में बताया भी था। तो तानसेन का जो मकबरा था वो यहीं पर था, और तानसेन जो समारोह आयोजित होता है वो यहीं पर होता है। बेहट जो स्थान है वहाँ पर ये आपका आयोजित होता है। बाकी अगर ग्वालियर के बारे में अगर और आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो स्पेशली उसके ऊपर जो कि हम वीडियो बना चुके हैं वो आप जरूर से जाके देख लीजिएगा, नीचे मिल जाएगी। MADHYA PRADESH का प्रसिद्ध चंदेल राजवंश की राजधानी कहाँ थी? अब MADHYA PRADESH के जो चंदे चंदेल राजवंश था इसकी जो राजधानी थी वो आपकी थी खजुराहो। अब खजुराहो जो मंदिर का निर्माण करवाया था चंदेल राजवंश के लोगों या फिर शासकों के द्वारा ही करवाया गया था। कंदरिया महादेव यहाँ का मुख्य मंदिर है, कंदरिया महादेव। इसका जो निर्माण करवाया था विद्याधर के द्वारा करवाया गया था, याद रखिएगा। और यहाँ पर बहुत सारे आपको मंदिर भी देखने को मिलते हैं। खजुराहो जो है ये काफ़ी फेमस है, आपका कई बार इससे क्वेश्चन भी आपके निकल कर आते हैं। बाकी अगर हम बात करें उज्जैनी, तो उज्जैन जो है इसका प्राचीन नाम है ये उज्जैनी, इसको पहले बोला जाता था। और विदिशा की अगर हम बात करें तो इसको भेलसा भेलसा के नाम से जाना जाता था। बेसनगर भेलसा इस नाम से इसको प्राचीन में जाना जाता था। और खजुराहो को खजार खजूरवाहा के नाम से भी इसको जाना जाता था, ये भी आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आ रहा है, MADHYA PRADESH का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है? और ये जंक्शन हो जाएगा आपका इटारसी जंक्शन, सी ऑप्शन इसका सही जवाब रहेगा। होशंगाबाद के अंतर्गत ये आता है इटारसी, याद रखिएगा। और ये MADHYA PRADESH का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन है। बाकी MADHYA PRADESH में नमक सत्याग्रह कब जो कि हुआ था, तो ये जो हुआ था 1930 में हुआ था, याद रखिएगा 1930 में हुआ था नमक सत्याग्रह MADHYA PRADESH में।
हर्ष चरित्र में हर्ष की जीवनी का वर्णन है और ये जो ग्रंथ है किसने लिखा है, ये आपको क्लिक करना है। इसका सही जवाब आपका रहेगा बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया था हर्ष चरित्र। हर्ष चरित्र कादम्बरी ये जो ऐसे कई बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। कालिदास के भी जो रचना है या फिर इनके जो ग्रंथ है वो कई बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। केशवदास, पद्माकर, इन सभी के पूछे जाते हैं और आपकी एसआई और जो जेल प्रहरी है इन एग्जाम में इनके सबसे ज़्यादा क्वेश्चन मिलते हैं। बाकी कांस्टेबल की जो एग्जाम है थोड़े बहुत क्वेश्चन इनके आ सकते हैं। बाकी एसआई और जेल प्रहरी में बहुत ज़्यादा इनसे क्वेश्चन आते हैं ग्रंथ और रचनाओं से। बाकी MADHYA PRADESH का किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का चिड़ियाघर बनाने की जो है योजना चल रही है? अब ये जो चल रही है ये भोपाल में चल रही है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर का चिड़ियाघर बनाने जाने की यहाँ पर योजना है, तो भोपाल इसका सही जवाब आपका रहेगा, याद रखिएगा। ऑलरेडी यहाँ पर सर्प उद्यान है एकमात्र MADHYA PRADESH का सर्प। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका निकल कर आ रहा है, MADHYA PRADESH की भौगोलिक स्थिति है। देखिए अगर MADHYA PRADESH की बात करें हम भौगोलिक स्थिति की, तो यहाँ पर इसका जो सही जवाब रहेगा वो रहेगा आपका उपयुक्त दोनों। यहाँ पर आपका जो सही जवाब रहेगा उपयुक्त रहेगा, यानी सी ऑप्शन इसका सही जवाब आपका हो जाता है, याद रखिएगा सी ऑप्शन इसका सही जवाब रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। व्यवसाय को आधार पर गोंड जनजाति की निम्न उपजातियां हैं। अब देखिए व्यवसाय के आधार पर यहाँ पे बात की गई है गोंड जनजाति की उपजातियों के बारे में, तो इसका जो सही जवाब रहेगा वो रहेगा उपयुक्त सभी, यानी अगरिया, ओझा और प्रधान, ये जो सभी जातियां हैं ये गोंड जनजाति की उपजातियां हैं व्यवसाय के आधार पर। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। MADHYA PRADESH में होलकर क्रिकेट एसोसिएशन की स्थापना कब की गई थी? देखिए होलकर क्रिकेट एसोसिएशन जो स्थित है ये कहाँ पर है? ये आपका इंदौर में स्थित है, याद रखिएगा। और इसकी जो स्थापना की गई थी वो की गई थी 1941 में, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाता है। क्लियर है चीजें? आगे बढ़ते हैं अब हम। MADHYA PRADESH प्रशासनिक सुधार आयोग कब गठित हुआ था? अब देखिए ये जो गठित हुआ था ये उन्नीस सौ उनसत्तर में हुआ था, याद रखिएगा 1969 में MADHYA PRADESH प्रशासनिक सुधार आयोग जो है गठित किया गया था। अगला जो क्वेश्चन आ रहा है वो आ रहा है पुलिस मोटर वर्कशॉप प्रशिक्षण कहाँ पर स्थित है? अब ये जो स्थित है रीवा में स्थित है। रीवा में महामृत्युंजय का मेला लगता है, सफेद शेरों की भूमि इसको कहा जाता है। और रीवा में कौन सा जो जलप्रपात है इसका आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। रीवा में आपको पूरा डिटेल में हमने बताया था। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के अधीन निम्नलिखित में से क्या पूर्णता निषिद्ध है? तो इसका आपका सही जवाब रहेगा गिरफ्तारी पूर्व जमानत, गिरफ्तारी पश्चात जमानत, परिवीक्षा का लाभ। तो इसका जो सही जवाब रहेगा ऑप्शन डी रहेगा, उपरोक्त सभी। क्लियर है? तो डी ऑप्शन यहाँ से आपका सही जवाब हो जाता है। इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए इनमें से आपको क्लिक करना है, पढ़ लेते पहले। ओमकारेश्वर नर्मदा तट पर स्थित है, देखिए बिल्कुल इसका सही जवाब रहेगा। ओमकारेश्वर में रेलवे स्टेशन नहीं है, देखिए ओमकारेश्वर में रेलवे स्टेशन नहीं है, ये आप देखिए यहाँ पर। और नेक्स्ट आ रहा है ओमकारेश्वर बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है, ये आपका है। ओमकारेश्वर तीर्थ नर्मदा और ताप्ती के संगम पर स्थित है। तो इनमें से सही नहीं का पूछा हुआ है, देखिए यहाँ पर ये भी सही है, ये भी सही है, बाकी ये भी सही है।
और यहाँ पर नर्मदा के किनारे तो ये स्थित है, बाकी ताप्ती के संगम और नर्मदा के दोनों जहाँ पे मिलती है वहाँ पर ये आपका स्थित नहीं है और यहाँ पर ये स्थित बता रहा है, तो ये आपका गलत हो जाएगा। तो इसका जो सही जवाब रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आ रहा है, सेटविन योजना किससे संबंधित? देखिए सेटविन जो योजना है ये संबंधित है गुमटी निर्माण से। गुमटी निर्माण से संबंधित योजना को क्या कहा गया है? सेटविन योजना। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। मुगल शासक शाहजहां ने आगरा का ताजमहल बनवाने से पूर्व अपने कारीगरों को MADHYA PRADESH के निम्नलिखित किस महल का अध्ययन करने के लिए भेजा था? अब ये जो महल था वो था आपका असरफी महल। असरफी महल ये था, इसका अध्ययन करने के लिए उन्होंने जो है कारीगरों को भेजा था। तो ये आपका सी ऑप्शन सही जवाब आपका हो जाता है, याद रखिएगा। और अगला क्वेश्चन आ रहा है, MADHYA PRADESH में शीत ऋतु का समय कब होता है? देखिए शीत ऋतु की यहाँ पे बात की गई है तो इसका जो सही जवाब रहेगा वो नवंबर से फरवरी के बीच में रहेगा। यानी जो सर्दी का टाइम होता है, यानी ठंड का जो टाइम होता है उसको यहाँ पर शीत ऋतु बोला जाता है और ये मौसम होता है नवंबर से फरवरी के बीच में। तो सी ऑप्शन यहाँ से आपका सही जवाब हो जाता है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस वर्ष स्थापित किया गया था? इसको जो स्थापित किया गया था 1968 को स्थापित किया गया था। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही जवाब रहेगा। बांधवगढ़ जो राष्ट्रीय उद्यान है इसमें सर्वाधिक बाघों की जो संख्या है सर्वाधिक है, या घनत्व की बात की गई है, बाघों का जो घनत्व है सर्वाधिक यहीं पर है। बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है ये राष्ट्रीय उद्यान, ये भी आप याद रखिएगा। और कई बार इस क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। बांधवगढ़ जो राष्ट्रीय उद्यान है ये कहाँ पर है? ये आपका उमरिया में है। तो ये आप याद रखिएगा, उमरिया में ये आपका राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। बाकी अगला जो क्वेश्चन आ रहा है वो भोपाल पट्टनम परियोजना से संबंधित राज्य आपका कौन सा है? और ये जो राज्य है वो है आपका MADHYA PRADESH और उत्तर प्रदेश। एमपी यूपी इसका सही जवाब आपका हो जाता है। MADHYA PRADESH में मैंगनीज के उत्पादन जिले हैं, या पर मैंगनीज के उत्पादक जिले की बात की गई है और ये जिले आपके हो जाते हैं बालाघाट और छिंदवाड़ा। दोनों जिले आपके जबलपुर संभाग के जिले हैं, ये आप याद रखिएगा। और बालाघाट छिंदवाड़ा दोनों जिलों को हम कवर कर चुके हैं। स्पेशली डिटेल के लिए आप नीचे जाकर लिंक पर क्लिक करके इन जिलों को देख सकते हैं। बाकी बालाघाट में लांजी का किला आपका है और इनसे पहले जो विधानसभा उपाध्यक्ष थी हीना लिखीराम कावरे, वो यहीं से थी, बालाघाट से ही। आपको ये भी याद रखना है। इसके अलावा बालाघाट जो है वेनगंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। वेनगंगा जो नदी निकलती है वो सिवनी से निकलती है, ये भी आपको चीज़ें याद रखनी है। बालाघाट में और आपका जो तांबा उत्पादक क्षेत्र है वो भी मलाजखंड, ये भी आपका बालाघाट के ही अंतर्गत आता है। बाकी अगर हम बात करें छिंदवाड़ा के बारे में तो छिंदवाड़ा में आपका देखिए यहाँ पर एक और चीज़ पूछी जाती है छिंदवाड़ा से कि आपका जो पाताल कोट है वो किसके अंतर्गत आता है? पाताल कोट आता है छिंदवाड़ा के अंतर्गत। और यहाँ पर इसकी जो पाताल कोट है जिसकी आकृति की भी आपसे पूछी जाती है कि इसकी आकृति किस प्रकार की है, तो जो ऊँट की जो कुबड़ होती है उस हिसाब के से इसकी आकर जो कि आकृति बताई गई है। तो ये भी आप याद रखिएगा, कई बार पूछ लिया जाता है।
सबसे कम लिंगानुपात वाले जिलों में से कौन सा जिला है या फिर जिले कौन से, ये आपको क्लिक करना है। सबसे कम लिंगानुपात की अगर हम बात करें तो ये जिला आपका हो जाएगा भिंड, मुरैना, ग्वालियर और दतिया। फर्स्ट ऑप्शन इसका सही जवाब आपका हो जाता है। अगला जो क्वेश्चन आ रहा है वो आ रहा है सिक्योरिटी पेपर मिल कहाँ स्थित है। देखिए सिक्योरिटी जो पेपर मिल स्थित है ये आपकी होशंगाबाद में स्थित है। यहाँ पर जो है सिक्योरिटी जो पेपर मिल है यहाँ पर ये आपकी स्थित है। तो ये आप सी ऑप्शन इसका सही जवाब रहेगा होशंगाबाद। बाकी होशंगाबाद में के बारे में आपको ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें हम बता चुके हैं। नेपा नगर की बात करें तो यहाँ पर जो है अखबारी कागज का कारखाना है नेपा नगर में, और ये जो नेपा नगर आता है बुरहानपुर के अंतर्गत आता है। अमलाई जो है ये शहडोल के अंतर्गत आती है, और अमलाई जो है ये शहडोल के अंतर्गत आती है, ये भी आपको याद रखना है। और ये क्या क्या है अमलाई में, ये आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी जो देवास है यहाँ पर नोट करेंसी प्रेस स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पूरे MADHYA PRADESH की जलवायु को क्या कहा जाता है? देखिए पूरे MADHYA PRADESH की जो जलवायु है इसको हम समशीतोष्ण मानसूनी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? समशीतोष्ण मानसूनी यहाँ पर इसको बोला जाता है। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही जवाब रहेगा। वर्ष 2008 में MADHYA PRADESH के किस रेल मार्ग का शिलान्यास प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने किया था? और ये जो रेल मार्ग है वो है आपका, इसका जो सही जवाब रहेगा वो रहेगा आपका दाहोद रेल इंदौर रेल मार्ग, दाहोद से इंदौर और आपका छोटा उदयपुर से धार रेल मार्ग। तो इसका जो सही जवाब आपका रहेगा ये दोनों ही रहेंगे। तो यहाँ पर इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। रानी दुर्गावती ने MADHYA PRADESH के किस क्षेत्र में शासन किया था? और इन्होंने जो शासन किया था वो यहाँ पर आपका किया था गोंडवाना क्षेत्र में। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा option number first Gondwana. Next question आपका निकल कर आ रहा है, कालिदास के किस ग्रंथ में शिव पार्वती विवाह की कथा का वर्णन मिलता है? देखिए कालिदास का जो ग्रंथ है ये है जिसमें शिव पार्वती के विवाह का वर्णन मिलता है। इस ग्रंथ को उन्होंने नाम दिया है कुमार वंशम, कुमार संभवम इसका नाम है। तो याद रखिएगा कुमार संभव इसका नाम है, जिसमें शिव पार्वती विवाह की कथा जो है इसका वर्णन मिलता है। और ये किसका है? कालिदास का है। बाकी जो है आपका मेघदूत ये भी कालिदास का है, विक्रम रघुवंशी जो है ये भी कालिदास का है, और आपका कुमार संभवम ये भी कालिदास का है। ये तीनों आपका कालिदास के ही हैं। तो इन तीनों को आपको याद रखना है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, MADHYA PRADESH में विधि संस्था की स्थापना कहाँ की गई? विधि संस्था की जो स्थापना की गई MADHYA PRADESH में भोपाल में की गई। इसका फर्स्ट ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाता है। MADHYA PRADESH सरकार लोक कलाओं के लिए निम्नलिखित में से कौन सी फेलोशिप प्रदान करती है? देखिए लोक कलाओं के क्षेत्र में जो फेलोशिप दी जाती है वो चक्रधर फेलोशिप दी जाती है। तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही जवाब हो जाता है। MADHYA PRADESH में अनुसूचित जातियों में सर्वाधिक जनसंख्या किस जाति की है? और ये जो जाति है वो है आपकी चमार जाति। क्या है? चमार। इसका सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर सी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस शहर में MADHYA PRADESH उच्च न्यायालय की खंडपीठ है? देखिए अगर खंडपीठ की अगर हम बात करें तो ये आपकी इंदौर और ग्वालियर दोनों जगह पर है, तो बी और सी आपका दोनों जवाब, डी ऑप्शन सही जवाब यहाँ से हो जाएगा। बाकी जो उच्च न्यायालय का जो मुख्यालय वो आपका जबलपुर में स्थित है और इससे पहले जो था वो नागपुर में था और 1956 के बाद में इसको जबलपुर जो है कर दिया गया था। MADHYA PRADESH में सर्वप्रथम नगर पालिका कहाँ स्थापित की गई थी? देखिए सबसे पहले नगर पालिका जो स्थापित की गई थी वो जबलपुर में की गई थी, तो जबलपुर इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट। MADHYA PRADESH के इंदौर संभाग में कितने जिले हैं? देखिए इंदौर जो संभाग है इसमें टोटल आठ जिले यहाँ पर हैं, सी ऑप्शन सही जवाब रहेगा। बाकी जो जबलपुर संभाग है इसमें भी आपके आठ जिले ही हैं, तो दोनों में आठ जिले आपके हैं इंदौर और जबलपुर में। कौन सा जिला समूह MADHYA PRADESH में सर्वाधिक सरसों तिलहन का उत्पादन करता है? और ये जो जिला है भिंड मुरैना जिला है, ये MADHYA PRADESH का सबसे उत्तरी जिले ये हैं। इनकी जो सीमा लगती है वो उत्तर प्रदेश से लगती है, चंबल नदी यहीं से गुजरती है और यहाँ पर अपरदन जो होता है चंबल नदी के बीहड़ जो पाए जाते हैं वो इन्हीं जिलों में पाए जाते हैं। तो याद रखिएगा भिंड मुरैना जो जिले हैं इनमें सरसों तिलहन का जो उत्पादन होता है सर्वाधिक होता है। अगला क्वेश्चन आ रहा है, MADHYA PRADESH में फोरेंसिक लेबोरेटरी की स्थापना कहाँ की गई? और इसकी जो स्थापना की गई है वो की गई है सागर में। सागर में की गई है फोरेंसिक लेबोरेटरी की स्थापना। चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्ष 2011 की अंतिम जनगणना के अनुसार MADHYA PRADESH में के सर्वाधिक वृद्धि दर प्राप्त करने वाले जिलों का सही क्रम कौन सा है? और ये जो जिले हैं वो है इंदौर, ग्वालियर और भोपाल। सर्वाधिक अंतिम जनगणना के अनुसार MADHYA PRADESH में सर्वाधिक वृद्धि दर की बात यहाँ पर की गई है और इसमें इंदौर, ग्वालियर और भोपाल आपका सही जवाब हो जाता है। अगला क्वेश्चन आ रहा है, वर्ष 2011 की अंतिम जनगणना के अनुसार यहाँ पर पुरुष और महिला साक्षरता के मामले में निम्नलिखित में से कौन सा जिला प्रदेश में सबसे निचले स्थान पर रहा है? और ये जो जिला आपका रहेगा वो जिला आपका सही जवाब है अलीराजपुर जिला। अलीराजपुर मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है। MADHYA PRADESH सरकार ने हाल ही में किस स्थान को धार्मिक पर्यटन घोषित कर दिया है और इस स्थान को पर्यटन स्थल घोषित किया है? ये स्थान है आपका बावन गजा। बावन गजा कहाँ पर आता है? बड़वानी में आता है ये आपका बड़वानी, याद रखिएगा इंदौर संभाग का ये जिला है बड़वानी। और यहाँ पर जो है भगवान जो आदिनाथ है इनकी मूर्ति है और ये मूर्ति कितनी फीट ऊंची है ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। बाकी हम इसका आपको आंसर भी जो कि ऑप्शन भी दे देते हैं। देखिए बावन फर्स्ट ऑप्शन है बावन, सेकंड ऑप्शन है आपका बासठ, थर्ड ऑप्शन है आपका बहत्तर और फोर्थ ऑप्शन है आपका बयासी। तो इसमें से आप क्लिक करिएगा कि कितनी फीट ऊंची है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा।
अगला क्वेश्चन आ रहा है, MADHYA PRADESH में एकमात्र उद्यानिकी महाविद्यालय कहाँ स्थित है? और ये जो स्थित है आपका, इसका सही जवाब रहेगा मंदसौर में। मंदसौर इसका सही जवाब आपका हो जाता है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? देखिए सतपुड़ा जो राष्ट्रीय उद्यान है कृष्ण मृगों के लिए प्रसिद्ध है। ये कहाँ पर है आपका? ये होशंगाबाद में है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, और यहाँ पर कृष्ण मृग पाए जाते हैं या फिर इसलिए ये प्रसिद्ध है। बाकी अगर हम बात करें सांप रेंगने वाले जो सांप है इन प्राणियों के लिए कौन सा आपका ये है, तो पेंच और पन्ना आप याद रखिएगा। पेंच राष्ट्रीय उद्यान जो है सांप रेंगने वाले जो सांप है इनके लिए जो कि फेमस या प्रसिद्ध है। भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड की स्थापना MADHYA PRADESH के किस नगर में की गई थी? और ये जो नगर है आपका भोपाल, इसका सही जवाब आपका हो जाता है। अगला जो क्वेश्चन आ रहा है वो आ रहा है मेले से। देखिए यहाँ पर अगर अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो देखिए अगला क्वेश्चन मोस्ट टाइम भी है। अगला क्वेश्चन हम ले लेते हैं आपके लिए कि बरमान यहाँ पर पूछा गया, बरमान बरमान का जो मेला है ये कहाँ पर आयोजित होता है? ये आपका होता है गाडरवाड़ा नरसिंहपुर में। याद रखिएगा गाडरवाड़ा जो नरसिंहपुर के अंतर्गत आता है, यहाँ पर बरमान घाट का मेला लगता है। ये आपका एग्जाम में क्वेश्चन जो है पूछा जाएगा। बाकी अगला जो क्वेश्चन आ रहा है वो आ रहा है MADHYA PRADESH software technology park कहाँ स्थापित किया जा रहा है? और ये जो स्थापित किया जा रहा है आपका इंदौर में किया जा रहा है। सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क इंदौर, इसका सही जवाब आपका हो जाता है। MADHYA PRADESH में कृत्रिम रेशे से कपड़ा बनाने का कारखाना कहाँ स्थित है? और ये जो स्थित है ये आपका नागदा, ग्वालियर और देवास, यानी नाग ग्वालियर, नागदा और देवास तीनों जगह स्थित है। तो डी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा, जहाँ से कृत्रिम रेशे से कपड़े बनाने का कारखाना स्थित है। प्रदेश में निम्नांकित खनिजों, प्रदेश के निम्नांकित खनिजों तथा उनके प्राप्ति स्थलों के युग्मों में कौन सा युग्म सत्य है? तो ये आपको क्लिक करना है, इनमें से कौन सा सत्य है कौन सा असत्य है। देखिए तांबा जो पाया जाता है मलाजखंड बालाघाट में पाया जाता है, और हीरा जो पाया जाता है पन्ना में पाया जाता है, एस्बेस्टस जो पाया जाता है बैतूल में पाया जाता है, और यहाँ पर यूरेनियम जो पाया जाता है वो शहडोल में पाया जाता है, जैसा कि यहाँ पर आपका दे रखा है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो तांबा बालाघाट बिल्कुल सही है, मलाजखंड में पाया जाता है, यूरेनियम शहडोल में पाया जाता है ये भी सही है, हीरा जो है पन्ना में पाया जाता है ये भी सही है, बट यहाँ पर एस्बेस्टस जो पाया जाता है ये बैतूल में नहीं पाया जाता, तो इसका डी ऑप्शन सही जवाब आपका रहेगा, ये आपका असत्य है। क्लियर चीजें। तो यहाँ पर देखिए हमने टॉप 50 प्लस जो क्वेश्चन है डिस्कस कर लिए। I hope के सारे क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे, और यहाँ पर हमने एक्स्ट्रा फैक्ट भी आपको बताने की कोशिश की है, जिससे आपके लगभग लगभग 100 से प्लस जो क्वेश्चन है वो यहाँ से आपके क्लियर या फिर कवर हो चुके हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आप आगे भी ऐसे ही वीडियो चाहते हैं 100 क्वेश्चन या फिर 50 क्वेश्चन के, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी अगर आप और कोई भी वीडियो चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि डेली ऐसे ही वीडियो आपको रेगुलर मिलते रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लीजिए जय भारत।